रविंद्र राहुल द्रविड़ की रा और सचिन तेंदुलकर की चिन को लेकर के जिनके नामकरण किया गया था, क्या बढ़िया तरीके से इन दोनों प्लेयर के अंदाज में न्यूजीलैंड से बढ़िया तरीके से इंग्लैंड के विरुद्ध एक अलग खिलाड़ी की जन्म हुई है। और आप कह सकते हो कि एक लेफ्ट आर्म स्पिनर से एक बढ़िया बल्लेबाज होने की कथा उन्होंने बढ़िया तरीके से रच दी है। तो इसके ऊपर आज हम बढ़िया तरीके से बात करेंगे। RACHIN ravindra की जो खेल, उसके साथ Devon Conway की 152, उसके ऊपर फुल डिटेल्स में बात करेंगे। तो ज़रूर से अंत तक बने रहना, दोस्तों के साथ शेयर करना, क्योंकि वर्ल्ड कप अब शुरू हो चुकी है तो बढ़िया बढ़िया रिव्यू और प्रीव्यू तो आने वाला है। तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना और ज़रूर से एक लाइक करके जाना, क्योंकि आपकी एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करती है ऐसे ही वीडियोज़ बनाने के लिए। तो देखिए, जो खेल थी इंग्लैंड वर्सेस न्यूजीलैंड की, वो बहुत ज़्यादा एक रिवेंज वाला और आप कह सकते हो थोड़ा सा फाइटिंग मोमेंट्स गेम थी, क्योंकि हम जानते हैं पिछले साल कैसे न्यूजीलैंड हार गई थी, थोड़ा सा ईगो की बैटल थी, थोड़ा सा रिवेंज का शौक था, उसको बढ़िया तरीके से कंप्लीट की न्यूजीलैंड ने। बहुत अच्छा तरीके से न्यूजीलैंड खेले। हम अगर बॉलिंग की भी बात करें, हम जानते थे कि थोड़ा सा पावर प्ले में फास्ट बॉलर को बहुत अच्छा मौका मिलेगा, उसकी बढ़िया तरीके से यूटिलाइज हुई, बहुत अच्छा तरीके से Matt Henry, Trent Boult, Tim Southee ने बॉलिंग की और बहुत बढ़िया तरीके से RACHIN ravindra, मिचेल सैंटनर, हर प्लेयर जो बढ़िया तरीके से खेल रहे थे, बढ़िया तरीके से कंट्रीब्यूट करने की कोशिश की और अच्छा तरीके से आप कह सकते हो न्यूजीलैंड एक कॉम्पैक्ट गेम खेली, जिसके कारण न्यूजीलैंड बढ़िया तरीके से मैच को जीत ली। हम अगर बढ़िया तरीके से स्कोर कट की तरफ चले तो इंग्लैंड पहले बल्लेबाजी करते हुए जॉनी बेयरस्टो 33 रन बनाए, बहुत अच्छा शुरुआत किए थे, एक छक्के के साथ अपने बारी के भी शुरुआत की, लेकिन एक अच्छा रन की पूर्णता जरूर से नहीं दे पाए। डेविड मलन 14 रन बनाए 24 गेम पे। जो रूट बहुत अच्छा कोशिश की, विकेट एक तरफ से गिर रहा था, लेकिन जो रूट 86 गेम में 77 रन बनाए और ग्लेन फिलिप्स उनकी विकेट ले बैठे। हैरी ब्रुक 25 रन बनाए, RACHIN ravindra बढ़िया एक गेम से उनको आउट की। मोइन अली 17 गेम में 11 रन बनाए। Jos Buttler as a captain बहुत ज़्यादा कोशिश की, 42 गेम में 43 रन बनाए, लेकिन थोड़ा सा और पेशेंस, थोड़ा सा फास्ट खेलना और थोड़ा सा आप कह सकते हो कॉम्पैक्टनेस की अभी भी ज़रूरत ज़रूर से है। और इंग्लैंड टीम को हम जैसे देखते थे, हम जैसे, अ, एक अटैकिंग टीम को हम जानते थे, वैसा ज़रूर से इस मैच में नहीं दिखा, थोड़ा सा ज़रूर से फीके लगे और अच्छा और बेहतर परफॉर्मेंस ज़रूर से इंग्लैंड टीम से हम एक्सपेक्ट करते हैं। लियाम लिविंगस्टोन 20 रन बनाए, सैम कुरन, सैम कुरन 14 रन बनाए। हम क्रिस वोक्स की बात करें तो 11 रन बनाए, आदिल रशीद 15 बनाए और मार्क वुड 13 रन बनाए। एक बहुत अच्छा इनिंग्स के लिए 282 रन कुल तो बना बैठे। ज़रूर से देखिए थोड़ा सा टफ सिचुएशन में इंग्लैंड आ चुका था, लेकिन एक कॉम्पैक्ट रन और आप कह सकते हो कि फाइटिंग वाला टोटल ज़रूर से बना दी। और आप कह सकते हो कि वर्ल्ड कप की हिस्ट्री में इंग्लैंड ऐसी एक टीम बनी, इकलौता टीम जिसकी 11 की 11 प्लेयर ही डबल डिजिट की स्कोर बनाई है, जो एक अलग तरीके का रिकॉर्ड है। इसके ऊपर भी आपको ज़रूर से ध्यान रखना पड़ेगा। और हम अगर न्यूजीलैंड की बैटिंग की बात करें तो क्या बढ़िया बैटिंग की। Will young तो सिर्फ Will young सिर्फ एक गेम खेल के तो ज़रूर से आउट हुए, लेकिन Devon Conway और RACHIN ravindra जब आई, उनकी विकेट किसी भी बॉलर्स, हम अगर इंग्लैंड की बॉलिंग अटैक की बात करें, कोई भी इंग्लैंड के बॉलर्स इन दोनों प्लेयर की विकेट ले ही नहीं पाए। Devon Conway 121 गेम में 152 रन बनाए, तीन छक्का और 19 चौके लगाए, और RACHIN ravindra 96 गेम पे 123 रन बनाए, 11 चौके और 5 छक्के के साथ 283 रन जस्ट 36.2 ओवर्स में बना ली। और RACHIN ravindra क्या इनिंग्स आप खेले, एक ज़रूर से बहुत अच्छा विकेट ली, 76 रन भी दिए और उसके साथ 123 रन के एक अच्छा कंट्रीब्यूशन RACHIN ravindra को ज़रूर से आप कह सकते हो कि एक यादगार प्लेयर ज़रूर से यहाँ पे बना के रखेगी। और एक इनागुरल मुकाबला, एक प्रेशर वाला मुकाबला और एक रिवेंज टेकन वाला मुकाबला में इतना अच्छा परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया तरीके से उनकी कॉन्फिडेंस बिल्ड करेगा और उसके साथ न्यूजीलैंड को भी एक अलग ऊर्जा देगा, क्योंकि बहुत अच्छा तरीके से बैटिंग ऑर्डर में जो प्रमोशन उन्होंने की है और उसके साथ जैसा परफॉर्मेंस न्यूजीलैंड टीम ने पहला ही मुकाबला में दिखाई है, तो ज़रूर से हमें लगता है कि एक अच्छा पोजीशन पे ये टीम फिनिश करने की सोचेगी और फाइनल की जो ट्रॉफी है उसकी स्मेल ज़रूर से अपने जहन पे रखेगी। तो इसके ऊपर आपका क्या राय है ज़रूर से बताना, और ऐसे ही और ज़्यादा ज़्यादा प्रीव्यू और रिव्यू अगर आप चाहते हो तो ज़रूर से कमेंट में बताना और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ऐसे ही वीडियोस के लिए, क्योंकि आपकी एक लाइक शेयर और सब्सक्राइब मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करती है ऐसे ही वीडियोज़ बनाने के लिए। Thank you.